Subscribe now and press the bell icon.
Hello નમસ્કાર, જય શ્રી કૃષ્ણ. હું છું તમારો પ્રિય ખજૂર.
25 मार्च 2020 को पूरे भारत में लॉकडाउन घोषित कर दिया जाता है और इसका कारण कोरोना वायरस महामारी से बचाना बताया जाता है। भारत में ऐसा लॉकडाउन लोगों ने पहली बार देखा था। स्कूल, कॉलेजेस, इंस्टीट्यूट, कंपनी सब बंद हो जाती हैं और जो लोग रोज़ कमाते और रोज़ खाते थे उनका धंधा भी। न केवल उन लोगों को लॉकडाउन और कोरोना वायरस से प्रभाव पड़ रहा था, बल्कि उन लोगों पर प्रभाव पड़ रहा था उनकी इनकम का भी, जो कि बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। और अब लोग घर वापस लौटना चाहते थे, पर कोई ट्रांसपोर्ट न होने की वजह से वो लोग घर भी नहीं लौट पा रहे थे। और ऐसे में कई सारे नाम बाहर निकल करके आए जो न केवल लोगों की मदद कर रहे थे, बल्कि जिनकी मदद कर रहे थे वो लोग भी उन्हें भगवान का रूप समझने लग गए थे। और ऐसे ही एक व्यक्ति की आज हम बात करने जा रहे हैं जिनको लोग गुजरात का सोनू सूद भी कहते हैं। और ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि वो अपनी आय का एक बड़ा पार्ट लोगों की मदद के लिए लगा देते हैं। जिस महामारी के समय पर सब कुछ अस्त व्यस्त था, लोग अपनी सोर्सेज नहीं संभाल पा रहे थे, अपने रिसोर्सेज के लिए काम नहीं कर पा रहे थे, वहाँ पर ये उन लोगों की मदद कर रहे थे जो लोग गरीब थे, जो लोग अपना घर नहीं बनवा पा रहे थे। और इन्होंने उस समय पर 200 से 300 मकानों को बनवाया और उन गरीबों की एक बड़ी मदद की। और ऐसे ही वो अभी भी वर्क कर रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दुष्यंत सिंह भदौरिया और मैं आपका epitoon पर हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए आज हम जानने की कोशिश करते हैं अपनी वीडियो में कि कौन है nitin jani यानी कि khajur bhai, जो लोगों की इतनी मदद कर रहे हैं और कहां से इन्हें ये प्रेरणा मिली और कैसे ये इस वर्क को कर पा रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इन्हें सिर्फ इसलिए जाना जाता है कि ये चैरिटेबल वर्क कर रहे हैं, बल्कि ये इससे पहले भी गुजरात में अपनी कॉमेडी और एज ए टिकटॉकर और एक्टर के रूप में जाने जाते हैं। इन्हें लोग प्यार से khajur bhai के नाम से भी बुलाते हैं क्योंकि इनके चैनल पर, जहां पर यूट्यूब पर ये अपनी वीडियोस पोस्ट करते हैं, उस कैरेक्टर का नाम khajur bhai है। 24 मार्च 1986 में गुजरात के सूरत ज़िले में मध्यम वर्गीय परिवार में इनका जन्म हुआ था। मध्यम वर्गीय परिवार में पैदा होने पर जो परेशानियां हमने और आपने झेली होंगी, वही कुछ परेशानियां इन्होंने भी अपनी ज़िंदगी में झेली। ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद इन्होंने अपनी एमबीए, एलएलबी और एमसीए की डिग्री को कंप्लीट किया और उसके बाद एक आईटीआई कंपनी में जॉब करना शुरू कर दिया। पर कहते हैं ना, वो पैसे से संतुष्टि कहाँ मिलती है। और कुछ ही समय बाद जब इनका मन उस काम में नहीं लग रहा था तो इन्होंने अपने परिवार को अपने सपनों के बारे में बताया और कहा कि मैं पूरे तरीके से एक कॉमेडियन के रूप में काम करना चाहता हूँ, एक प्रोड्यूसर के रूप में काम करना चाहता हूँ और मैं एक्टिंग फील्ड में जाना चाहता हूँ। इसके बाद इनके परिवार ने भी इनका सपोर्ट किया और इन्होंने उस जॉब को छोड़ दिया जहां पर एक अच्छी खासी सैलरी ये कमा पा रहे थे। और उसके बाद उन्होंने फिल्म इंडस्ट्रीज़ में कई सारी मूवीज़ और शोज़ का प्रोडक्शन किया। अपने भाई तरुण जानी के साथ मिलकर उन्होंने जानी ब्रदर्स नाम की प्रोडक्शन कंपनी को भी स्टार्ट किया और जिसके थ्रू उन्होंने कई सारी टीवी सीरीज़ का भी प्रोडक्शन किया।
2017 में उन्होंने अपने YouTube channel को ओपन किया और कई सारी वीडियोस को वहाँ पोस्ट किया जिसे लोगों ने पसंद करना शुरू कर दिया। इनके कई सारे चैनल अभी भी यूट्यूब पर रन कर रहे हैं और ये वहाँ पर कॉमेडी कंटेंट या फिर अपनी एक्टिंग से रिलेटेड कंटेंट वहाँ पर पोस्ट करते रहते हैं। पर इनका चैनल जहाँ पर ये अपने ब्लॉग्स बनाते हैं वहाँ पर इन्होंने कुछ ही समय पहले कुछ वीडियोस को शेयर किया जो लोगों के बीच में बहुत ही ज़्यादा वायरल हो गई और जहां पर ये लोगों के घरों को बनवाते हुए देखे गए। 2020 में लॉकडाउन महामारी ने अपना कदम रखा और उन्होंने लोगों को परेशान होते हुए देखा तो उन्हें वह सारी परेशानियां अपनी जैसी लगने लग गई। वे कहते हैं कि जब वे छोटे हुआ करते थे तब उनके पिता के पास बहुत पैसे नहीं हुआ करते थे, फिर भी वे कई लोगों की मदद करते थे जो ज़रूरतमंद हुआ करते थे। और वो हम भाइयों को ये कहते थे कि आगे चल कर के जीवन में अगर कोई भी ऐसा दिखे जिसको मदद की ज़रूरत हो तो तुम उसकी मदद ज़रूर करना। और उसी प्रेरणा को लेकर उन्होंने लोगों के गांव में जाना शुरू कर दिया, लोगों के घरों में जाकर उनकी मदद करना शुरू कर दिया। वो लोगों से पूछते थे कि क्या इनको सच में मदद की ज़रूरत है, और अगर वो सच में ज़रूरतमंद हुआ करते थे तो उन्होंने उनके घरों को बनवाना शुरू कर दिया, उन्होंने उनकी परेशानियों के समाधान निकालना शुरू कर दिया। आज nitin jani 600 से 700 मकानों को बनवा चुके हैं और आज भी अपने काम में कार्यरत हैं। और ये न केवल एक प्रेरणादायक काम है बल्कि हमें ये सिखाता भी है कि न केवल लोगों की मदद करने के लिए आपका पैसों से अमीर होना ज़रूरी है, बल्कि दिल से अमीर होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारी आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। जय हिंद, जय माँ भारती।